हेलो फ्रेंड्स, मैं moni. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही इजी तरीके से बो बनाना बताएंगे। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमने फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई हमने 9 इंच ली है और लंबाई इसकी हमने 4 इंच लिया है। अब इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद से ना फ्रेंड देखिए, एक साइड से एक कॉर्नर से हम इस पर सिलाई लगाएंगे। तो हाफ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए हम तीनों तरफ से सिलाई लगाएंगे और एक तरफ से हमारा जो फैब्रिक है पहले से ही फोल्डेड है तो वहाँ पे हम सिलाई नहीं लगाएंगे। और लास्ट तक फ्रेंड सिलाई करते हुए जब आएंगे, थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए हम पहले ही सिलाई को अपने उतार लेंगे और सेंटर पे जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेंगे। अब जहाँ पे हमने सिलाई नहीं लगाई है वहाँ से हम कपड़े को पलट लेंगे इस टाइप से। पलटने के बाद से ना फ्रेंड देखिए, सुई की मदद से हम इसके कॉर्नर को अच्छे से बाहर करते हुए सेट कर लेना है। देखिए इस टाइप से। अभी फ्रेंड्स जो हमने कपड़ा सिलाई नहीं किया था उसको इस तरीके से अंदर से फोल्ड करेंगे और किसी नुकीली चीज़ से इस तरीके से अंदर की तरफ सेट करते हुए हमें सिलाई लगा लेना है ताकि ये वाला भाग भी हमारा अच्छे से स्टिच होकर सेट हो जाए। देखिए अब हम इस कपड़े को अंदर से सेंटर की साइड से फोल्ड करेंगे इस तरीके से और इसके सेंटर पे हम चौक से निशान लगाएंगे। देखिए इस टाइप से हम चौक के निशान को डार्क कर देंगे। अब इस तरीके से हम प्लेट्स बनाएंगे, छोटे-छोटे प्लेट्स बनाकर रेडी करेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। तो फ्रेंड्स मैं डायरेक्ट मशीन से सिलाई लगा रही हूँ, आप चाहें तो सुई धागे की मदद से भी इसको प्लेट्स बनाकर अच्छे से रेडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सिलाई लगाने के लिए हम इसके 2 या 3 बार सिलाई लगाकर अच्छे से इसको पक्का कर देंगे इस तरीके से। तो इसका लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, हम एक फैब्रिक लेंगे जिसकी चौड़ाई हम 1.25 इंच लिया है, लंबाई 4 इंच है। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी लंबाई या चौड़ाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन पट्टी फ्रेंड्स हमें बहुत ही पतली बनानी है अपने बो पे स्टिच करने के लिए। तो दोनों साइड से कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। जिस तरीके से हम पेटीकोट या किसी, अ, कपड़े के अंदर डालने के लिए डोरी बनाते हैं, उस तरीके से हम इसको डोरी की तरफ बनाते हुए अच्छे से सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लेंगे इस टाइप से। और बो पे इस तरह के तरीके से फोल्ड करते हुए दूसरे साइड पे हम इसको अच्छे से दोनों कपड़े को सेट करते हुए हम सिलाई लगाकर पट्टी को अच्छे से ज्वाइन कर लेंगे। इस तरीके से फ्रेंड्स देखिए हमारा पट्टी ज्वाइन हो जाएगा। ज्वाइन होने के बाद से ना फ्रेंड जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हमें कट कर लेना है। देखिए इस टाइप से पट्टी को अच्छे से सेट कर देना है।
अब देखिए इसका स्ट्रिप बनाने के लिए हमने दो फैब्रिक कट किया है। इसको हम तिरछे कट किया इस टाइप से, तो ऊपर की साइड से इसकी जो चौड़ाई है 2 इंच से थोड़ा सा कम है और लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग फ्रेंड्स रख सकते हैं। हमने लंबाई की जो है 7 इंच रखा है, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और जो तिरछा वाला भाग है ना फ्रेंड्स, नीचे की साइड से इसको कॉर्नर में हमने 2 इंच लिया है। अब इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे और थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे। कॉर्नर पे जब आएंगे तो वहाँ से सुई को अंदर की तरफ दबाते हुए इस तरीके से हमें सिलाई लगा लेना है। तो दूसरे वाली पट्टी को भी फ्रेंड्स हम इसी तरीके से सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लेना है। देखिए इस टाइप से। अब सिलाई लगाने के बाद से ना फ्रेंड देखिए हम किसी नुकीली चीज़ से इसको हम पलट देंगे पट्टी को। तो हमने पेचकस लिया है, पेचकस की सहायता से हम इस पट्टी को पलट देंगे। और इस पट्टी के कॉर्नर को भी फ्रेंड्स हम सुई की सहायता से या आप चाहें तो किसी और नुकीली चीज़ की सहायता से इसके कॉर्नर को सेट कर लेंगे इस टाइप से। दूसरी वाली पट्टी को भी इसी तरीके से हम रेडी कर लेंगे। देखिए इस टाइप से हमारा दोनों पट्टी रेडी हो गया। दोनों के कॉर्नर को हम फ्रेंड्स एक साइड में रखते हुए हमें सेट कर लेना है, यानी कि दोनों की जो कॉर्नर है उसको एक तरफ ही हम रखेंगे और पट्टी को एक के ऊपर एक रखकर हम सिलाई लगाएंगे इस तरीके से, ताकि हमारा जो दोनों पट्टी है वो अच्छे से ज्वाइन हो जाए। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ज्वाइन हो जाएगा ये। अब बो को स्टिच करने के लिए हमने जो पट्टी है थोड़ा सा एक्स्ट्रा हाफ इंच का कपड़ा छोड़ा था, उसी को बो के ऊपर पट्टी से अच्छे से सिलाई लगाकर हम अटैच कर देंगे। देखिए इस टाइप से फ्रेंड्स इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। अब हम बताएंगे आपको कि आप इसको ब्लाउज़ में कैसे अटैच करते हैं। तो देखिए हमने ये, अ, राउंड नेक पे लेस वर्क बनाया है। अगर आपका इसका वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। तो जो हमने पट्टी एक्स्ट्रा सिलाई के लिए छोड़ा था सेंटर पे ब्लाउज़ के रखते हुए इस तरीके से हम सिलाई लगाकर इसको अच्छे से 2 या 3 बार पक्का कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा जो बो है ब्लाउज़ के साथ अच्छे से अटैच होकर रेडी हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से आप अपने किसी भी ब्लाउज़ में सेंटर पर या फिर शोल्डर पर कहीं भी बो लगाकर स्टिच कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए हमारा वीडियो इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।